ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। मंज़र भूपाली का मशहूर शेर है, आग का क्या है, पल दो पल में लगती है, बुझते बुझते एक ज़माना लग जाता है। देहली में जो फसाद बरपा हुआ है एक सोची समझी साजिश के तहत ही अंजाम दिया गया, क्योंकि इसकी तालीम देहली इंतखाबात में हो चुकी थी। अब खुद गृहमंत्री ही कहते हैं कि बटन इतना तेज़ी से दबाओ कि इसका करंट शाहीन बाग वालों को लगे, मतलब करंट लगाने की तैयारी पहले से हो चुकी थी। एनआरसी सीएए को नाफिज करना, इस काले कानून को नाफिज करना भी इस, इसी की कड़ी के हो सकती है। अमित शाह पार्लियामेंट में कहते हैं कि मुसलमानों को डरने की ज़रूरत नहीं, मतलब आप मुसलमानों को निशाना बना रहे। जाहिर है इतने विरोध और उसके मुखालिफत के बाद भी अपनी बात पर कायम रहते हैं और ख़ुद प्रधानमंत्री कहते हैं कि हमने बड़े फैसले लिए जिसमें से सीएए एनआरसी है और पीछे जाने का सवाल ही नहीं उठता। गृहमंत्री क्रोनोलॉजी समझा रहे हैं, भड़काऊ बयानात भी क्रोनोलॉजी का ही हिस्सा हो सकता है। पिछले डेढ़ साल में तकरीबन छह रियासतों में भाजपा हुकूमत हार चुकी है और यही वजह है कि अब किसी हाल में नफरत की आग में सियासी रोटियां सेकने का एजेंडा चलाया जा रहा है। विकास का कोई पता नहीं, ट्रम्प के साथ जो भारत के ताल्लुकात परवान चढ़ रहे हैं इसका आखिर क्या फायदा हो सकता है। अब तक अमेरिका ने कितना विदेशी निवेश भारत में किया है इसका कोई पता नहीं। विदेश मीडिया में भी भारत की आलोचना भी हो रही है। आपको ये भी याद रहे कि जिस तरह ट्रम्प के लिए समोसे सजाए गए थे, उस समोसे को तक किसी ने हाथ नहीं लगाया और ट्रम्प ने इसे बिल्कुल नापसंद किया। यहाँ तक बात है, भारत में इससे बड़ी कामयाबी के तौर पर दिखाया जा रहा है। हजारों करोड़ का हथियार खरीदने से बड़ी कंपनियों का कयाम भारत में हो ताकि रोजगार के मौके यहाँ के अवाम को हासिल हो। भले इसे मोदी शाह भारत की आवाम को अमेरिका से दोस्ती बहुत बड़ी कामयाबी के तौर पर पेश कर रहे हों, पर सच्चाई यही है कि अब तक भारत के मुकाबले अमेरिका ने हमेशा पाकिस्तान का ही फायदा किया है। दहशतगर्दी की जंग में हम भारत के साथ हैं कहने वाला ट्रंप असल में पाकिस्तान को लाखों डॉलर की मदद करता रहता है। यह पहले भी देखा गया है कि बराक ओबामा हो या जॉर्ज डब्ल्यू बुश भी हो, इनका झुकाव हमेशा पाकिस्तान की तरफ ही ज्यादा रहा है बमुकाबिल भारत के। सवाल यही उठता है कि करोड़ों रुपया खर्च कर आखिर हमें हासिल क्या हुआ। गोरे लोगों ने हमेशा भारतीयों को धोखा दिया है, भारत में नफरत का जहर घोला है। भारत की इजराइल और अमेरिका से दोस्ती हर लिहाज से नाकाम साबित हो सकती है, ऐसा इल्मी दानिश्वरों का कहना है। इसी महीने तालिबान के साथ अमेरिका मुआहदा कर रहा है। जाहिर है इस मुआहदे से भारत को नुकसान ही होगा। सभी जानते हैं कि तालिबान के नज़रिए से कश्मीर एक आज़ादी की तहरीक है, लिहाजा अब अमन का मुआहिदा वहाँ होगा तो तालिबान ज़ाहिर है कश्मीर में सक्रिय होगा और इसका क्या भरोसा कि वो कश्मीर में नहीं आएंगे। खुद डोनाल्ड ट्रंप ने प्रधानमंत्री मोदी के सामने पाकिस्तान से बेहतर ताल्लुकात पर बयान दिया। कहने का मतलब यह है कि सिर्फ अपने मफाद के लिए ट्रंप ने भारत का दौरा किया है, क्योंकि आने वाले अमरीकी इंतखाबात में अमेरिका में रहने वाले भारतीय शहरियों का वोट हासिल हो सके। वाज़ेह रहे कि यही वो ट्रंप है जिसने कश्मीर मसले पर बिचौलिया बनने की बात कही थी। इस पर तो भारत बहुत सख्त नाराज़ भी हुआ था और नाराज़गी का इजहार भी किया था कि कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला है। ऐसी कई खबरें हैं जब ट्रंप ने भारत के प्रधानमंत्री मोदी का मजाक उड़ाया है। खैर, हज़ारों करोड़ रुपए खर्च कर मोदी ने अमेरिका अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इस्तकबाल और खैर मकदम तो किया है, फिर छिपाने के लिए 22 किलोमीटर तक दीवार भी तामीर की ताकि गरीबों का दीदार अमीर मुल्क के सदर को न हो सके और भारत की अमीरी का झूठा मुजाहरा हो। जब ट्रंप भारत में थे तो दहली जल रही थी। किस कदर दो चेहरे देखने को मिलते हैं, एक तरफ नफरत का खेल और दूसरी तरफ धोखे की मुस्कुराहट। क्या यह दोगला रवैया सियासतदानों को कामयाब बनाएगा? फिर वह मोदी हो या ट्रंप, इस सवाल का जवाब तो आने वाला वक्त ही देगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।